अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हमने higher fungi का एक टॉपिक पढ़ना है Aspergillus. Aspergillus क्या है? असल में एक फंगस है, ठीक है। तो हमने इस वीडियो के अंदर इसके बारे में क्या-क्या पढ़ना है, इसका introduction पढ़ना है, ठीक है, और क्लासिफिकेशन पढ़नी है, फीचर्स पढ़ने हैं, structure और reproduction, जिसमें वेजिटेटिव, सेक्सुअल और एसेक्सुअल reproduction आती है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हम फिगर्स के साथ पढ़ेंगे ताकि अच्छे से समझ आ जाए। Introduction में देखते हैं Aspergillus क्या है। ये एक कॉमन फंगस है, ठीक है, और it is present everywhere, मतलब सॉइल में, वाटर में, एयर में एक्सेट्रा। या हम ये भी कह सकते हैं कि ये वाइड रेंज ऑफ कंडीशंस में प्रेजेंट हो सकती है, ठीक है। मतलब इसके लिए कोई स्पेसिफिक कंडीशंस वगैरह नहीं चाहिए, वाइड रेंज ऑफ कंडीशंस में ये प्रेजेंट हो सकती है, ठीक है। और इसके अलावा इसके अंदर जो है वो हंड्रेड से फाइव हंड्रेड स्पीशीज़ आती हैं Aspergillus में, ठीक है, और जिनमें से कुछ जो हैं वो कुछ मतलब तो इम्पॉर्टेंट हैं इकोनॉमिकली, जबकि जो बाकी हैं वो क्या हैं, वो डेलेटीरियस हैं, मतलब कि पैथोजेनिक हैं, हार्मफुल हैं, ठीक है। और ज़्यादातर जो है Aspergillus की जो स्पीशीज़ हैं वो डैम्प एरियाज़ या डिकेइंग और डिकेइंग मैटर पे प्रेजेंट होती हैं, ठीक है। क्लासिफिकेशन इसकी देखते हैं, kingdom fungi, division Ascomycota, class Eurotiomycetes, order Eurotiales, family Trichocomaceae और जीनस Aspergillus. फीचर्स इसके देखते हैं। सबसे पहला फीचर ये है कि इसको ब्लैक और ग्रीन मोल्ड भी कहते हैं। ब्लैक और ग्रीन मोल्ड इसलिए कहते हैं कि जो ज़्यादातर जो Aspergillus के जो स्पीशीज़ हैं वो ब्लैक और ग्रीन कलर के स्पोर्स बनाते हैं सबस्ट्रेटम के ऊपर, ठीक है। और जो उसकी अपीयरेंस होती है, मतलब जो नज़र आते हैं वो मोल्डी अपीयरेंस उसकी होती है, इसलिए उसको इसको हम ब्लैक और ग्रीन मोल्ड्स कहते हैं। दूसरी बात यह है कि इसको जो है वो सैक fungi भी कहते हैं। सैक fungi इसलिए कहते हैं क्योंकि इसके जो सेक्सुअल स्पोर्स होते हैं, जो sexualreproduction से स्पोर्स बनते हैं वो सैक्स के अंदर प्रोड्यूस होते हैं, ठीक है। और उन सैक्स को हम कहते हैं एसआई, ठीक है, या एस्कस। अब इनका जो मोड ऑफ न्यूट्रिशन है वो हेटरोट्रॉफिक है, मतलब ये कि ये खुद अपनी खुराक नहीं बना सकते, दूसरों से ही ये लेते हैं, ठीक है। और ये जो हैं they can tolerate, these can tolerate extreme environmental conditions, ठीक है। जैसे पहले भी बताया कि ये वाइड रेंज ऑफ कंडीशंस पे प्रेजेंट हो सकते हैं, तो मतलब ये कि ये एक्सट्रीम इन्वायरमेंटल कंडीशंस पे भी रह सकते हैं, जैसे हाई टेम्परेचर वगैरह। फिर Aspergillus स्पीशीज़ जो हैं ये ज़्यादातर जो हैं ग्राउंड में या सॉइल में ये ग्रो करती हैं। जैसे हमने बात की कि एयर में या वाटर वाटर में भी प्रेजेंट हो सकती हैं, लेकिन ये ज़्यादातर जो है ग्रो कहाँ करती हैं, ग्राउंड और सॉइल पे। तो इसको हम क्या कहते हैं, टेरिकोलस, ठीक है। Aspergillus स्पीशीज़ जो है वो क्या है, वो टेरिकोलस हैं। उसके अलावा जो Aspergillus की स्पीशीज़ हैं ये सेक्सुअली भी रिप्रोड्यूस कर सकती हैं और सेक्सुअली भी, और वेजिटेटिव reproduction भी इसके अंदर होती है, ठीक है। तो एसेक्सुअली जो है वो कोनिडियोस्पोर्स बनते हैं इसके अंदर, ठीक है। एसेक्सुअली जो स्पोर्स बनते हैं वो कोनिडियोस्पोर्स होते हैं और सेक्सुअली जो स्पोर्स बनते हैं वो एस्कोस्पोर्स होते हैं, ठीक है।
अब जो इसके जो स्पोर्स होते हैं Aspergillus के जो स्पोर्स बन जाते हैं वो आ, क्या कहते हैं आ, क्या कहते हैं अबंडेंट होते हैं नेचर में, ठीक है। और ये सेप्रोफिटिक भी होते हैं या फिर ये पैरासिटिक भी होते हैं, ठीक है। क्लोरोफिल में एब्सेंट होता है, इसका मतलब है कि अपनी फूड नहीं बना सकते, जैसे हमने पहले भी बात की कि ये हेटरोट्रॉफिक होते हैं, ठीक है। उसके अलावा जो Aspergillus हैं ये क्या कहते हैं फिर कहाँ से न्यूट्रिशन लेते हैं, ये वेजिटेटिव हाइफी से लेते हैं। वेजिटेटिव हाइफी इनका जो है वो आ, क्या कहते हैं अभी हम इसके स्ट्रक्चर में पढ़ेंगे, फुट सेल भी हम उसको कहते हैं। तो ये वेजिटेटिव हाइफी से जो है न्यूट्रिएंट्स लेते हैं, मतलब इन्वायरमेंट से, मतलब सॉइल से, ये सॉइल है यहाँ से जो है वो वेजिटेटिव हाइफी के थ्रू ये ले रहे हैं, ठीक है। और बाद में जो वेजिटेटिव हाइफी है ये रिप्रोडक्टिव, रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स के अंदर जो है वो कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। आ, जो हाइफी हैं मतलब इसके अंदर दो तरह के होते हैं, एक वेजिटेटिव हाइफी, ठीक है, और एक रिप्रोडक्टिव हाइफी। नेक्स्ट हम इसका स्ट्रक्चर देखते हैं। Aspergillus का जो है वो स्ट्रक्चर ये फिलामेंटस होते हैं, ठीक है, और इनके जो कंपोनेंट्स हैं वो हम देख लेते हैं। सबसे पहला इसका कंपोनेंट है फुट सेल। फुट सेल क्या है, ये सबस्ट्रेटम के साथ अटैच करता है इसको, ठीक है। फुट सेल को हम क्या कहते हैं, इसको हम अभी हमने पहले भी बात की है, अभी अभी हमने वर्ड बोला है वेजिटेटिव हाइफी, तो वो क्या है, वो फुट सेल ही है, ठीक है। तो फुट सेल के थ्रू ही ये जो है वो सॉइल से न्यूट्रिएंट्स ले रहे थे, ठीक है। और उसके अलावा ये एल शेप होता है या टी शेप्ड होता है। जब ये ग्रो करता है, ऊपर की तरफ ग्रो करता है, तो ये आगे किस में कन्वर्ट हो जाता है, कोनिडियोफोर्स में, ठीक है, कोनिडियोफोर्स में कन्वर्ट हो जाता है। ये अब आगे हम देखते हैं ये फुट सेल है, या ऊपर जब ग्रो कर रहा है तो ये ऊपर क्या बन गया, ये कोनिडियोफोर्स बन गए हैं। कोनिडियोफोर्स क्या है, ये लॉन्ग होते हैं, स्लेंडर होते हैं, परपेंडिकुलर टू फुट सेल। ये देख सकते हैं हम लोग, ये फुट सेल के परपेंडिकुलर हैं, ठीक है। अब ये जो कोनिडियोफोर्स हैं ये क्या है, ये इरेक्ट हाइफल ब्रांच है, मतलब हम देख सकते हैं ये इरेक्ट है और ये जो इसका एपेक्स वाला पोर्शन है, ऊपर वाला पोर्शन है, यहाँ से ये इनलार्ज कर जाएंगे, ठीक है, और फिर यहाँ से क्या बना देंगे, ये वेजिकल बना देंगे, ठीक है। यहाँ से ये कोनिडियोफोर्स जो हैं वो इनलार्ज हो गए हैं और ये क्या बन गया, वेजिकल बन गया। तो तीसरी चीज़ इसमें अब हमने क्या देख ली, वेजिकल, फुट सेल, फिर कोनिडियोफोर्स और ये क्या है, वेजिकल, ठीक है। ये जो हम आ, मतलब कि इसका स्ट्रक्चर देख रहे हैं, इसी तरह से इसकी एसेक्सुअल reproduction होती है। तो ये इससे बहुत मिलती जुलती सारी बातें होंगी एसेक्सुअल reproduction के अंदर। तो वेजिकल क्या है, ये राउंडेड है, एलिप्टिकल या क्लब शेप्ड है, ठीक है, और इसके बाहर जो है वो सेल्स की लेयर बनती है जिनको हम कहते हैं स्टेरिगमेटा या फाइलाइड, फाइलाइड। ये हम देख सकते हैं, ये जो येलो कलर के हैं ये क्या है, स्टेरिगमेटा। और स्टेरिगमेटा से बाहर जो बनते हैं वो क्या बनते हैं, वो बनते हैं सेकेंडरी स्टेरिगमेटा, ठीक है। और सेकेंडरी स्टेरिगमेटा के बाहर जो है फिर कोनिडिया बनते हैं। कोनिडिया क्या है, एक्सोजीनियस रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स होते हैं और ये स्टेरिगमेटा से बनते हैं, ठीक है। ये चेन्स की फॉर्म में होते हैं, हम देख सकते हैं ये चेन्स की फॉर्म में है और ये चेन्स जो हैं ये क्या है, ये बेसिपिटल अरेंजमेंट होती है इनकी, ठीक है। यानी कि जो यंगेस्ट कोनिडिया हैं वो बेस पे होते हैं और जो ओल्डर कोनिडिया हैं वो ऊपर वाली तरफ होते हैं, मतलब कि टॉप पे होते हैं।
उसके बाद नेक्स्ट इसमें हम इसके स्ट्रक्चर में पढ़ते हैं माइसीलियम। माइसीलियम जो है वो हाइलिन होती है। हाइलिन का मतलब क्या होता है कि ये ट्रांसपेरेंट होती है, ठीक है, सेप्टेट है, ये सेप्टेट है, ये सेप्टा बने हुए हैं इसके अंदर, ये हम कलर डिफरेंस में ये हम साथ देख रहे हैं, सेप्टा बने हुए हैं इसके अंदर। फिर ब्रांच्ड है, मल्टी सेलुलर है, मल्टी न्यूक्लिएटेड मल्टी न्यूक्लिएटेड है और ट्यूब्यूलर है, ठीक है। और जो माइसीलियम है इसकी दो लेयर्स हम देख सकते हैं, एक इनर लेयर जो कि सेलुलोज से बनी हुई है और आउटर लेयर जो कि काइटिन से बनी हुई होती है। लास्ट पे है साइटोप्लाज्म। साइटोप्लाज्म क्या है, वो ग्रेनुलर होता है, ठीक है, और इसमें mitochondria, endoplasmic reticulum, ribosomes, vacuoles, ये सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो एक दफ़ा हम देख लेते हैं इसकी मॉर्फोलॉजी, मतलब कि इसका जो हमने स्ट्रक्चर देखा था, फुट सेल होता है जिसको हम वेजिटेटिव हाइफी भी कहते हैं, ठीक है, वो फिर आगे बनाता है कोनिडियोफोर। कोनिडियोफोर क्या है, परपेंडिकुलर होते हैं इसके। कोनिडियोफोर आगे जो एपेक्स से जो है लार्ज होते हैं और वेजिकल बनाते हैं। वेजिकल के बाहर जो है वो लेयर ऑफ सेल्स होती हैं जिनको हम स्टेरिगमेटा कहते हैं। स्टेरिगमेटा के बाहर सेकेंडरी स्टेरिगमेटा होते हैं और उसके बाहर जो है वो चेन ऑफ कोनिडिया बनते हैं, ठीक है। तो और ये जो हैं ये बेसिपिटल अरेंजमेंट बनते हैं। उसके अलावा हमने माइसीलियम की बात की थी कि माइसीलियम क्या होती है, सेप्टेट होती है, ठीक है, मल्टी सेलर होती है, मल्टी न्यूक्लिएटेड होती है, हाइलिन होती है और साइटोप्लाज्म क्या है, ग्रेनुलर होता है और इसमें जो साइटोप्लाज्मिक बॉडीज़ यानी कि माइटोकॉन्ड्रिया, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम वगैरह ये सारी चीज़ें इसके अंदर होती हैं, ठीक है। तो ये था हमारा स्ट्रक्चर किसका, Aspergillus का। नेक्स्ट अब हमने इसकी रिप्रोडक्शन को देखना है। रिप्रोडक्शन इसके अंदर तीन तरह से हो सकती है, वेजिटेटिव, एसेक्सुअल और सेक्सुअल। वेजिटेटिव क्या है, फ्रेगमेंटेशन के थ्रू होगी। एसेक्सुअल के अंदर जो है वो कोनिडियो स्पोर्स बनेंगे, ठीक है, जो अभी हमने स्ट्रक्चर के अंदर हमने जिस तरह कोनिडिया बने थे बिल्कुल इसी तरह से एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में होगा। और sexualreproduction के अंदर क्या बनेंगे, एस्कोस्पोर्स बनेंगे, ठीक है। तो अब हम देखते हैं सबसे पहले वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन देखते हैं। वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन में क्या होता है, फ्रेगमेंटेशन के थ्रू होती है, ठीक है। फ्रेगमेंटेशन में क्या होगा कि जो वेजिटेटिव हाइफी है, ठीक है, वो टूट जाएगा, फ्रेगमेंट्स में टूट जाएगा, ठीक है, और ये जो फ्रेगमेंट्स हैं बाद में एक पूरी वेजिटेटिव बॉडी के अंदर कन्वर्ट हो जाएंगे, डेवलप हो जाएंगे, ठीक है। तो ये होती है वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन, किसके थ्रू हो रही है, फ्रेगमेंटेशन के थ्रू। नेक्स्ट इसमें asexualreproduction. Asexualreproduction अभी हमने जो सारी बात की थी सेम उससे मतलब कि बहुत ज़्यादा मिलती जुलती सारी बातें हैं, बस इसमें थोड़ा सा डिटेल से हम बताएंगे, ठीक है। तो asexualreproduction के अंदर हम सबसे पहले क्या होता है कि एक फुट सेल या वेजिटेटिव सेल बनता है, ठीक है। ये फुट सेल है या वेजिटेटिव सेल है, ये हम देख सकते हैं ये सेप्टेट होता है, ठीक है। तो इसने क्या करना है, इसने आ, क्या कहते हैं न्यूट्रिएंट्स, सबस्ट्रेटम से न्यूट्रिएंट्स लेके तो ये एक आउटग्रोथ ही बनती है, ठीक है। अब क्या होगा कि ये आ, क्या कहते हैं ये ग्रो करेगा, ठीक है, यहाँ पर फिर कोनिडियोफोर बनेंगे, ठीक है, कोनिडियोफोर बनेगा। ये ज़ाहिर हमने पहले भी बात की थी कि ये आगे कोनिडियोफोर बनाता है, ठीक है। तो कोनिडियोफोर बनेगा, कोनिडियोफोर फिर आगे अपने एपेक्स वाले पोर्शन से क्या होगा, यहाँ से ये इनलार्ज होगा, ठीक है, और क्या बना देगा, वेजिकल बना देगा। ये हम देख सकते हैं कि एपेक्स से ये इनलार्ज हो रहा है, ठीक है। तो उसके बाद क्या होगा कि वेजिकल जो है, वेजिकल के आ, ये हम देख सकते हैं कोनिडियोफोर मैच्योर हो गया। उसके बाद वेजिकल के अंदर जो है वो डिवीजन्स होती हैं, ठीक है, माइटोटिक डिवीजन्स होती हैं, और फिर उसके बाद ये क्या हमारी ये बाहर लेयर्स ऑफ सेल बनती है जिनको हम स्टेरिगमेटा कहते हैं, ठीक है।
तो पहले हम इतना देख लेते हैं कि सबसे पहले फुट सेल डेवलप होगा, ठीक है, उसके बाद वहाँ से क्या बनेगा, कोनिडियोफोर्स बनेंगे और कोनिडियोफोर्स ने आगे ग्रो करना है, ठीक है, और एपेक्स से वो इनलार्ज करेगा और क्या बनाएगा, वेसिकल बनाएगा। ये भी न्यूक्लियर डिवीजन से हो रहा है सब कुछ, ठीक है। उसके बाद वेसिकल्स ने आगे फिर माइटोटिक उसमें डिवीजन होंगी, माइटोसिस होगा और क्या बन जाएगा, स्टेरिक मेटा बन जाएगा। स्टेरिक मेटा क्या होते हैं, ये यूनी न्यूक्लिएट होते हैं, ठीक है। इनके अंदर जब आगे माइटोटिक डिवीजन्स होती हैं तो उससे क्या बनता है, सेकेंडरी स्टेरिक मेटा बनता है, ठीक है। तो हम देख सकते हैं कि ये स्टेरिक मेटा से आगे फिर क्या बनता है, ये सेकेंडरी स्टेरिक मेटा बन रहा है, ठीक है। और इसी तरह से इसके बाहर फिर जो है वो कोनिडिया बनते हैं, ठीक है, कोनिडिया बनते हैं और चेन ऑफ कोनिडिया बनते हैं किसमें, बेसिपिटल अरेंजमेंट में, ठीक है। उसके बाद क्या है कि जो कोनिडियोस्पोर्स होते हैं, कोनिडियोस्पोर्स मतलब कोनिडिया, ठीक है, कोनिडिया जो है ये यहाँ से अलग हो जाते हैं, ये हम देख सकते हैं यहाँ पर कि ये कोनिडिया बनेंगे, ठीक है, कोनिडिया बन के फिर यहाँ से कोनिडिया अलग हो जाएंगे, यहाँ से अलग हो जाएंगे। उसके बाद क्या होगा कि ये, अ, पहले तो ये डॉर्मेंट रहेंगे, ठीक है, डॉर्मेंट रहेंगे, फिर जब इनको फेवरेबल कंडीशंस मिलेंगी फिर ये जर्मिनेट करेंगे, ठीक है। तो क्या है कि ये डिटैच हो जाएंगे, या तो एक्सीडेंटली हो जाएंगे या फिर इन्वायरमेंटल फैक्टर्स की वजह से हो जाएंगे, ठीक है, ये वहाँ से अलग हो गए। उसके बाद इन्होंने सॉइल में रहना है, ठीक है, सॉइल में रहना है, डॉर्मेंट स्टेट में डॉर्मेंट रहेंगे ये, ठीक है। उसके बाद जब इनको फेवरेबल कंडीशंस मिलेंगी तो फिर क्या होगा कि फिर ये अपने जो है वो जर्म ट्यूब बनाएंगे, या फिर हम कह सकते हैं कि जर्मिनेशन करेंगे और फिर ये क्या कहते हैं वेजिटेटिव हाइफी बना देंगे। तो ये क्या होती है, ये सारी क्या थी, ये एसेक्सुअल reproduction थी, ठीक है। एक दफ़ा रिवाइज कर लेते हैं एसेक्सुअल reproduction को। सबसे पहले क्या है, फुट सेल बनेगा, फुट सेल से आगे कोनिडियोफोर बनेगा, फिर अंदर डिवीजन्स होंगी, न्यूक्लियर डिवीजन्स के बाद क्या होगा, इसके अंदर वेसिकल बनेगा, वेसिकल के बाद उसके अंदर माइटोटिक डिवीजन होगी कि फिर बाहर स्टेरिक मेटा बनेगा, स्टेरिक मेटा से आगे फिर सेकेंडरी स्टेरिक मेटा, उसके बाद चेन ऑफ कोनिडिया बनेंगे और फिर वो कोनिडिया अलग हो जाएंगे और फिर वो उनमें से जो कोनिडिया जब, अ, पहले डॉर्मेंट रहेंगे और बाद में वो सॉइल में डॉर्मेंट रहेंगे और बाद में फिर जब उनको फेवरेबल कंडीशंस मिलेंगी तो वो जर्मिनेट कर जाएंगे। नेक्स्ट है हमारी sexual reproduction. Sexual reproduction जो है ये रेयरली होती है, ठीक है, और किस में होती है, हेटेरोथैलिक स्पीशीज़ में होती है। हेटेरोथैलिक स्पीशीज़ जिनके अंदर मेल और फीमेल हाइफी एक ही स्पीशी में होता है, ठीक है। तो हेट, अ, अब हेटेरोथैलिक, अ, हाइफी जो है उसमें क्या होगा कि उसमें फीमेल हाइफी भी होगा और मेल हाइफी भी होगा, ठीक है। तो फीमेल हाइफी जो है उसको हम कहते हैं एस्कोगोनियम और मेल हाइफी को हम कहते हैं एंथ्रीडियम। एस्कोगोनियम की हम बात करें तो इसमें तीन पार्ट्स होते हैं, बेसल, मिडल और एपिकल, ठीक है। और ये क्या है, ये मल्टी न्यूक्लिएट है, सेप्टेट है और लूजली कॉइल्ड है। और जो एंथ्रीडियम है ये क्या है, इसके अपर और लोअर पार्ट है, मतलब दो पार्ट्स हैं इसके, और इसमें क्या है, ये यूनिसेलुलर है, मल्टी न्यूक्लिएट, अ, मल्टी न्यूक्लिएट है और सेप्टेट है, ठीक है। तो एस्कोगोनियम क्या होता है, ये फीमेल हाइफी है और एंथ्रीडियम क्या है, ये मेल हाइफी है। तो नेक्स्ट हम sexualreproduction पढ़ते हैं। सबसे पहले इसके अंदर भी पहला काम वही है कि वेजिटेटिव सेल बनेगा, वेजिटेटिव सेल के ऊपर हाइफी बनेंगे, मेल हाइफी और फीमेल हाइफी, ठीक है। तो अब क्या होगा, अब इसके अंदर जो मेल हाइफी और फीमेल हाइफी हैं ये आपस में इनका इन्होंने आपस में जो है वो जुड़ना है, ठीक है, इनमें कांटेक्ट होगा, ठीक है, और फिर उसके बाद क्या है, इसके अंदर फ्यूजन होगी, ठीक है। अब जब इसके अंदर फ्यूजन हो जाएगी तो फिर उसके बाद क्या होगा कि पहले क्या होगा, फीमेल और मेल हाइफी जो है इनका आपस में कांटेक्ट हुआ, फ्यूजन होगी, ठीक है, फीमेल और मेल हाइफी की। उससे क्या होगा कि फिर जो एंथ्रीडियम है उसका कंटेंट एस्कोगोनियम में जाना शुरू हो जाएगा, ठीक है। एंथ्रीडियम का कंटेंट एस्कोगोनियम में चला जाएगा, ठीक है, जहाँ से वो जुड़े हुए होंगे वहाँ से एंथ्रीडियम का कंटेंट एस्कोगोनियम में चला गया, वहाँ पर फिर क्या होगी, प्लाज्मोगैमी होगी, एस्कोगोनियम के अंदर प्लाज्मोगैमी होगी, ठीक है। उसके बाद साइटोप्लाज्मिक डिवीजन्स होंगी। अब जो प्लाज्मा, जब प्लाज्मागैमी हो जाएगी तो उसके बाद इसके अंदर क्या होगा कि जो एस्कोगोनियम है वो फ्रूटिंग बॉडी के अंदर डेवलप हो जाएगी, जिसको हम कहते हैं एस्कोकार्प, ठीक है। अब एस्कोकार्प के अंदर कैरियोगैमी होगी तो फिर उसके बाद जो है वो आठ एस्कोस्पोर्स जो है वो उसके अंदर बन जाएंगे, ठीक है। अब होता क्या है, यहाँ पर एक चीज़ हमने याद रखनी है, एस्कोकार्प क्या है, ये फ्रूटिंग बॉडी है, ठीक है। इसके अंदर क्या है, एस आई, ठीक है, और एस आई के अंदर मतलब कि एस आई क्या है, सैक लाइक स्ट्रक्चर है, वो एस्कोकार्प के अंदर है, और इसके अंदर जो है ये एस्कोस्पोर्स प्रोड्यूस हो रहे हैं, ठीक है। तो ये तीनों चीज़ों को कंफ्यूज नहीं करना हमने। तो पहले एस्कोकार्प बनेगी, फिर कैरियोगैमी से उसके अंदर क्या कहते हैं एस आई के अंदर जो है वो एस्कोस्पोर्स बनेंगे, ठीक है। और ये क्या होते हैं, ये पियर शेप्ड होते हैं। तो sexualreproduction के अंदर हमने क्या देखा कि इनका जो कांटेक्ट हुआ, फिर एक का जो वो कंटेंट है वो उसके अंदर आ गया, ठीक है, दूसरे के अंदर आ गया, ठीक है। और उसके बाद क्या है, हम देख सकते हैं यहाँ पे फॉर्मेशन ऑफ स्टेराइल हाइफी, उसके बाद जो है वो फॉर्मेशन ऑफ एस्कोकार्प। एस्कोकार्प क्या है, फ्रूटिंग बॉडी है। फ्रूटिंग बॉडी के अंदर फिर क्या है, क्या बनेंगे, एस आई के अंदर सैक लाइक स्ट्रक्चर के अंदर क्या बनेंगे, आठ एस्कोस्पोर्स बनेंगे। फिर उसके बाद क्या होगा कि इसके अंदर जो है वो लाइसिस होगा, ठीक है, एस आई के अंदर लाइसिस होगा तो एस्कोस्पोर्स बाहर आ जाएंगे। अच्छा, यहाँ पर एक और चीज़ होती है कि बाहर पेरिडियम बन जाती है, जो एस्कोस्पोर्स हैं, जो एस्कोकार्प है उसके बाहर एक कवरिंग बन जाती है जिसको हम कहते हैं पेरिडियम, ठीक है। अच्छा, अगर यहाँ से अब क्या होगा कि एस्कोस्पोर्स बाहर आ जाएंगे, ठीक है, उसके बाद जो एस्कोकार्प की वाल से भी बाहर आ जाएंगे, पहले एस आई से बाहर आएंगे, उसके बाद एस्कोकार्प से भी बाहर आ जाएंगे एस्कोस्पोर्स, और उसके बाद फिर वही वाली बात के पहले तो डॉर्मेंट रहेंगे और बाद में जब उनको फेवरेबल कंडीशंस मिलेंगी तो वो जर्मिनेट कर जाएंगे, ठीक है। तो अब आगे हम एक दफ़ा पढ़ लेते हैं कि जब एस्कोकार्प मेच्योर होगी, यानी कि जब फ्रूटिंग बॉडी की मेच्योरेशन होगी तो वहाँ पर एक प्रोटेक्टिव लेयर बन जाएगी जिसे हम पेरिडियम कहते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, जब एस आई में जो यानी ये जो सैक लाइक स्ट्रक्चर है जब उसकी जो मेच्योरेशन होगी तो एस्कोस्पोर्स जो हैं वो रिलीज हो जाएंगे, ठीक है। एस आई के अंदर लाइसिस होगी, ठीक है, वहाँ से एस्कोस्पोर्स रिलीज हो जाएंगे। उसके बाद अब एस्कोस्पोर्स किस में आ गए, एस्को एस्कोकार्प के अंदर। फिर एस्कोकार्प वाल है वो भी वहाँ से भी फिर जो है वो क्या कहते हैं रिलीज हो जाएंगे, ठीक है। अब ये जो एस्कोस्पोर्स हैं अब ये बाहर आ गए, ठीक है। हमने सबसे पहले बात की sexualreproduction के अंदर क्या बनते हैं, एस्कोस्पोर्स बनते हैं। तो ये अब एस्कोस्पोर्स जो हैं ये अब डोरमेंट रहेंगे, ठीक है, एनवायरनमेंट में। और क्या होते हैं, ये यूनिसेलुलर होते हैं, व्हील शेप्ड होते हैं, और इनका डायमीटर भी हमने बता दिया फाइव माइक्रोमीटर इन डायमीटर।
अब इनकी जो वॉल होती है एस्कोस्पोर्स की, इसकी जो है वो तीन लेयर्स हम देख सकते हैं। एक आउटर लेयर है जिस जो थिक होती है, मिडल लेयर है जिसको हम एपिस्पोर भी एपिस्पोर भी कहते हैं, और इनर लेयर है जो कि थिन होती है। तो अब ये जो एस्कोस्पोर्स हैं ये डॉर्मेंट रहेंगे पहले, और फिर जब इनको फेवरेबल कंडीशंस मिलेंगी तो ये जर्मिनेट कर जाएंगे एक नए वेजिटेटिव हाइफी के अंदर, किस तरह से जर्म ट्यूब बना के। तो ये थी हमारी sexualreproduction और बस इतना सा था sexualreproduction। एक दफ़ा फिर देख लेते हैं कि पहले क्या है, वेजिटेटिव सेल बना, फिर एस्कोगोनियम और एंथ्रीडियम हम देख सकते हैं दो, दोनों एक ही के ऊपर हैं, ठीक है। तो ये हेटेरोथैलिक हाइफी है, एंथ्रीडियम का कंटेंट एस्कोगोनियम में चला जाएगा। उसके बाद क्या होगा कि इसके अंदर डिवीजन्स होंगी, ठीक है, और इसके अंदर एस्कोकार्प बन जाएगी। एस्कोकार्प के अंदर एस एस आई के अंदर एस्कोस्पोर्स बनेंगे। एस्कोस्पोर्स पहले एस आई से बाहर आएंगे, फिर उसके बाद वो एस्कोकार्प की वाल से बाहर आ जाएंगे, और फिर पहले डॉर्मेंट रहेंगे और बाद में फिर जब उनको फेवरेबल कंडीशंस मिलेंगी तो वो जर्मिनेट कर जाएंगे, ठीक है। तो ये सारा था Aspergillus, जिसका हमने सबसे पहले हमने उसकी क्लासिफिकेशन, introduction, फिर उसके बाद हमने उसका structure पढ़ा था, जिसके अंदर हम यहाँ पर भी थोड़ा सा देख सकते हैं कि फुट सेल था हमारा एक, ठीक है। उसके अलावा उसके अंदर क्या था, कोनिडियोफोर थे, उसके अलावा उसके अंदर क्या था, स्टेरिगमेटा था, सेकेंडरी स्टेरिगमेटा था, और उसके अलावा कोनिडिया थे, ठीक है। तो ये सारा उसका structure था, वेसिकल था। और फिर asexualreproduction पढ़ी, ठीक है, जिसके अंदर कोनिडियोस्पोर्स बन रहे थे और इसके अंदर यहाँ कोनिडिया बन रहे थे, और sexualreproduction के अंदर क्या बनते हैं, एस्कोस्पोर्स बनते हैं। तो इसके अलावा अगर आपने higher fungi या botany से रिलेटेड कोई भी टॉपिक आपने समझना हो तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और अगर वीडियो पसंद आई आई है तो इसको लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और इससे जो रिलेटेड वीडियोज़ हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा, ठीक है। और इसके अलावा नेक्स्ट हम जो है वो पेंसिलियम के बारे में पढ़ेंगे। पेंसिलियम का जो टॉपिक है वो इससे बहुत ज़्यादा मिलता जुलता है, तो इसके बाद हम पेंसिलियम पढ़ेंगे। तो इसके बाद पेंसिलियम की वीडियो ज़रूर देखना ताकि साथ ही जो है उसकी भी समझ आ जाए। Thank You.